हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी इस वीडियो के अंदर। तो आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने सिस्टम के अंदर एक लो एंड PC के अंदर windows 11 को इंस्टॉल कर सकते हो, जो कि ऑफिशियली माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च कर दी है windows 11 lite के नाम से, या फिर आप LTSE नाम से भी जान सकते हो। सिंपली हम बात करते हैं इसको डाउनलोड कैसे करना है, इंस्टॉल कैसे करना है अपने सिस्टम के अंदर। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो मेरे पीछे एक सिस्टम है जो कि ये रहा। इस सिस्टम के अंदर मेरे पास है कोर टू डुअल प्रोसेसर है और यहाँ पे हार्ड डिस्क है और चार जी बी रैम है। आपके सिस्टम के अंदर दो जी बी रैम है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपके सिस्टम में इजीली टू रन होगा। ठीक है, वैसे मैं सबसे पहले अब बात करें कि कैसे ये सारा प्रोसेस होने वाला है, तो उम्मीद करेंगे वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर आप नए आए हैं तो। ठीक है, बेसिकली हम बात करें कि भाई इसकी रिक्वायरमेंट क्या होने वाली है और आईएसओ फाइल आपको डाउनलोड कैसे करनी है, क्योंकि उसी वेबसाइट पर जाके वहां से हम इस सिस्टम की रिक्वायरमेंट जानेंगे। तो चलते हैं हमारे स्क्रीन पर। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। वहां पे जाना है आपको क्रोम ब्राउजर के अंदर। तो क्रोम ब्राउजर आप कोई सा भी यूज कर सकते हो। आपको यहाँ पे लिखना होगा windows 11 LTSC download. ठीक है, वो सिंपली आपको लिख के सर्च कर देना है और यहाँ पे आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट आएगी, सिंपली उसी पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा। तो आपको सिंपली सबसे पहले हम इसकी रिक्वायरमेंट दिखाते हैं कि आपको हार्डवेयर आपका सिस्टम क्या होना चाहिए। ठीक है, तो सिंपली मैं हार्डवेयर के ऊपर जाके यहाँ पे हार्डवेयर पे जाएंगे और यहाँ पे चेक करेंगे हमारे सिस्टम के अंदर क्या क्या रिक्वायरमेंट है इस विंडोज को रन करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं आपको रिक्वायरमेंट अगर दिखाना चाहूँ तो सिंपली यहाँ पे आप देख पाओगे कि हमारे सिस्टम के अंदर वन गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर कम से कम होना चाहिए। ठीक है, जो कि टू कोर का, जो कि जनरली 90% या फिर 99% हम लोगों के पास बोलें तो यहाँ पे ये प्रोसेसर होने वाला है, क्योंकि टू पॉइंट कुछ गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर जनरली आपके सिस्टम के अंदर होगा। जैसे मैं आपको बताना चाहूँ कि आप कैसे पता कर सकते हो आपके सिस्टम के अंदर कौन सा प्रोसेसर लगा हुआ है, तो आपको जाना होगा सिंपली यहाँ पे this PC का देख पा रहे हो या फिर कंप्यूटर लिख के आ रहा है, कुछ भी लिख के आए उसके ऊपर राइट क्लिक करके यहाँ पे प्रॉपर्टीज पे चले जाना है आपको। ठीक है, तो प्रॉपर्टीज के अंदर जाने के बाद यहाँ पे जैसे मेरे इंटेल कोर का ये है I three tenth generation है, तो यहाँ पे आपका जोन सा भी प्रोसेसर होगा वो दिखा देगा। उसके बाद आपको दिखाएगा यहाँ पे इसकी जितने जो भी इसकी गीगा हर्ट्स है, तो ये मेरे three point seven zero giga hertz का प्रोसेसर है, लेकिन मेरा जो पीछे वाला है वो टू पॉइंट कुछ गीगा हर्ट्स का, तो उसके अंदर ये हम इंस्टॉल करना सिखाएंगे कैसे इंस्टॉल करना है। तो वापस आते हैं यहाँ पे साइड पे, तो यहाँ पे आपको चार जी बी रैम कंपलसरी है या फिर दो जी बी रैम में भी आप काम चला सकते हो। ठीक है, और उसकी दूसरी बात है यहाँ पे स्टोरेज डिवाइस की बात करें, स्टोरेज डिवाइस में हमें कम से कम चौंसठ जी बी हमें स्पेस चाहिए, जो कि जनरली पीसीज के अंदर एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल स्टोरेज होता है हार्ड डिस्क के रूप में। तो यहाँ पे हमें स्टोरेज टाइप की बात करें तो यहाँ पे हमें कंपलसरी बोला है कि एसएसडी होनी चाहिए, लेकिन आप कोशिश कर सकते हैं अगर आपके पास हार्डवेयर में एसएसडी की जगह हार्ड डिस्क है तो भी आप काम चला सकते हो। कि इसके अंदर यहाँ पे ऑप्शनली बोल रखा है भाई हार्ड एसएसडी चाहिए आपको कंपलसरी, लेकिन आपके पास हार्ड डिस्क है तो आपका सिस्टम स्लो काम करेगा, लेकिन ऐसा कोई समस्या नहीं आएगी। ठीक है, और इसके अंदर ज़्यादा कुछ बात करने के लिए है नहीं। सिंपली आपको डाउनलोड कैसे करनी है आईएसओ फाइल, तो आपको सिंपली स्क्रॉल अप करके और वो एक बार बैक आ जाना है। यहाँ पे जिस आपको क्लिक किया था पहले, और उसको स्क्रॉल अप करने के बाद यहाँ पे एक्स सिक्सटी फोर बिट आपको क्लिक कर देना है। एक्स सिक्सटी फोर आप देख पा रहे हो, उस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे एडिशन पे क्लिक करते ही आपकी जो आईएसओ फ़ाइल है वो आपकी डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना, आपके सिस्टम में आपको लगभग चार से पाँच जीबी नेट की रिक्वायरमेंट रहेगी, तो आप एड ऑन वगैरह करके आपके सिस्टम में यूज़ कर सकते हो। तो ये मैं यहाँ पे मैं आईएसओ फ़ाइल डाउनलोड करता हूँ और फिर मिलता हूँ आपको इसको बूटेबल बनाना कैसे है उसके लिए। तो उसके लिए आपको सिंपली ज़रूरत पड़ेगी एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है रूफूस। तो आपको क्रोम पे जाना है और यहाँ पे लिखना है रूफूस। तो रूफूस लिखने के बाद सिंपली सर्च, सर्च करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वेबसाइट आएगी, सिंपली क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा स्क्रॉल अप करोगे जैसे ही यहाँ पे आपको एडिशन देखने को मिलेगा, इसके जितने भी जो है है लेटेस्ट से लेटेस्ट वर्जन है वो देखने को मिलेगा। सिंपली आपको करना है, मेरा एक्स सिक्सटी फोर बिट है तो सिंपली एक्स सिक्सटी फोर पे क्लिक करेंगे यहाँ पे सामने और यहाँ पे इसको ऐड को कैंसिल कर देंगे और यहाँ पे मेरा डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एक बार मैं रीस्टार्ट कर लेता हूँ, नेटवर्क इशू बोल रहा है, क्यों बोल रहा है पता नहीं। तो यहाँ पे मैं एक बार रीस्टार्ट कर देता हूँ इसको और ये मेरा डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, तो काम करते हैं, हमारी आईएसओ फाइल डाउनलोड होती है, उसके बाद हम मिलते हैं आपसे। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा नॉर्मली हमारी जो आईएसओ फाइल है वो हमारी डाउनलोड हो चुकी है, जैसे कि आप देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे। ठीक है, तो अब सिंपली आपको करना क्या होगा, आपको ले लेनी है एक पेन ड्राइव। क्योंकि पेन ड्राइव क्यों लेनी है, क्योंकि बूटेबल पेन ड्राइव बनानी है हमें आईएसओ इमेज की। तो हमें बूटेबल पेन ड्राइव बनाने के लिए एक पेन ड्राइव चाहिएगी। तो सिंपली हम पेन ड्राइव लेते हैं और अपने सिस्टम के अंदर लगाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने ले रखी है यहाँ पे सैनडिस्क की बत्तीस जीबी की पेन ड्राइव, जो कि आपको आसानी से शायद दिख जाए तो ठीक है। तो सिंपली इसको हम लगाते हैं अपने कंप्यूटर में और हम ये जो पेन ड्राइव है इसको हम फॉर्मेट कर लेंगे, कंप्लीटली फॉर्मेट कर लेंगे, जिससे इसके अंदर कोई डेटा ना रहे। वैसे भी ऑटोमेटिक भी ये इरेज होने वाली है। अगर आपका कोई इंपॉर्टेंट डेटा हो इस पेन ड्राइव में तो आपको निकाल लेना है। ठीक है, तो सिंपली हम यहाँ से इसको फॉर्मेट कर देते हैं और जो कि हमने यहाँ पे फॉर्मेट कर दिया है। ठीक है, अब सिंपली आपको करना क्या होगा कि आपका जो रूफस सॉफ्टवेयर आपने डाउनलोड किया है सिंपली उसको नॉर्मली ओपन करना होगा। ठीक है, मैं यहाँ पे डाउनलोड के अंदर जाता हूँ और यहाँ से मैं इसको डबल क्लिक करके रन कर देता हूँ रूफस सॉफ्टवेयर को। ठीक है, यहाँ पे मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ, यहाँ पे इसको ओके करेंगे और ओके करने के बाद हमारा रूफस सॉफ्टवेयर यहाँ पे एक बार ओके फिर से कर देंगे। तो हमारे ओके करने के बाद हमारा रूफस सॉफ्टवेयर कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। यहाँ पे ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपली यहाँ पे पेन ड्राइव आपको सेलेक्ट करनी है। यहाँ पे जो आईएसओ फाइल आपने डाउनलोड की उसको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, डबल क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे एमबीआर जीपीटी आप जो चाहो वो कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपका पुराना सिस्टम है तो आप एमबीआर यहाँ पे कर, क्योंकि यह बायोज है जो पुराने सिस्टम को सपोर्ट करती है तो उसको एमबीआर रखना है। अगर आपका नया सिस्टम है जिसके अंदर आप ये windows 11 lite डाल रहे हैं तो आपको जीपीटी रखना है। तो कोशिश करना है आप एमबीआर रखें, क्योंकि पुराने जो सिस्टम है वो एमबीआर बायोज को सपोर्ट करते हैं। अगर आप चाहते हो एमबीआर और जीपीटी के ऊपर हम स्पेशल एक वीडियो बनाए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो उसके बाद आपको सिंपली यहाँ से कुछ नहीं करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे सिंपली इसकी रिक्वायरमेंट आ रही है हमारी, इनको बाईपास करने के लिए आप कैंसिल कर सकते हो। यहाँ पे ओके कर देना है और यहाँ पे फिर से ओके।
ये दो तीन बार इसको ओके कर देना है, आपकी जो पेन ड्राइव है वो इरेज होके एक बूटेबल पेन ड्राइव बन जाएगी। ठीक है, ये प्रोसेस आपका कुछ पाँच सात मिनट ले सकता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे आपका सिस्टम आपको चालू रखना है। यहाँ पे हमारे बूटेबल पेन ड्राइव हम तैयार करते हैं, उसके बाद हम आपको वापस से मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो हमारी बूटेबल पेन ड्राइव बन के रेडी हो चुकी है। सिंपली यहाँ पे नोटिफिकेशन भी हमें आ गया है। सिंपली यहाँ से इसको कैंसिल करना है या फिर क्लोज करना है। उसके बाद हमारी जो पेन ड्राइव है उसको आपको निकाल लेना है। ठीक है, यहाँ पे हमने पेन ड्राइव निकाल ली है और इसको लगाना है आपके सिस्टम के अंदर, जिस सिस्टम के अंदर आपको विंडोज इंस्टॉल करनी है। तो मैं कर रहा हूं अपने पीछे वाले सिस्टम पे, तो सिंपली इस पेन ड्राइव को लगा देते हैं उस सिस्टम के अंदर। और यहाँ पे अगर आपको इजीली विजुअल हो तो यहाँ पे आप देख पाओ मेरे सिस्टम के अंदर एक हार्ड डिस्क हमने लगा रखी है, सिंपली आपको दिखाने के लिए कि भाई हार्ड डिस्क के अंदर अगर हम विंडोज ये इंस्टॉल करें तो आपको कैसा क्या इंटरफेस देखने को मिलेगा, मतलब क्या स्पीड देखने को मिलेगी चार जीबी रैम के अंदर। तो बेसिकली अब चलते हैं हमारे उस कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर और बाकी सारा प्रोसेस वहीं पे होगा। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज ध्यान रखनी है, आपके सिस्टम को वहां पे पावर ऑन करना है। वो तो यहाँ से मैं ऑन कर देता हूँ पावर ऑन, और उसको मतलब स्विच ऑन कर देना जिससे उसका बायोज है वो ऑन हो जाए। और आपको अपने जो कीबोर्ड है उसके अंदर से आपकी बूट की प्रेस करनी है, जो भी आपके मदरबोर्ड की बूट की हो। जैसे कि मान के चलो आपका मदरबोर्ड जेब्रोनिक्स का है या फिर आपका डेल का है या फिर कोई सी भी एनी वन कंपनी का मदरबोर्ड हो, लैपटॉप हो, तो आपको सर्च करना होगा क्रोम ब्राउजर पे। जैसे मैं वो भी आपको एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे क्रोम ब्राउजर पे चलते हैं। जैसे मान के चलो मेरे पास जेब्रोनिक्स का मदरबोर्ड है, तो आपको सिंपली कर, क्लिक करना होगा जेब्रोनिक्स बूट की। तो यहाँ पे मैं बोल के सर्च कर देता हूँ जेब्रोनिक्स बूट की। तो कुछ इस प्रकार से सर्च कर देना है, जेब्रोनिक्स की जो मदरबोर्ड है उसकी बूट की आ जाएगी। यहाँ पे आप जैसे कि आप जनरली देख पाओगे एफ इलेवन जेब्रोनिक्स के कीबोर्ड की बूट की है। ठीक है, तो हर मदरबोर्ड की अलग होती है, इस प्रकार से आप सर्च कर सकते हो। तो चलते हैं उस कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर और उसकी जो सिस्टम की बूट की है वो है ई एस सी और डिलीट। ठीक है, सिंपली मैं उसको बूट के ऊपर लेके आता हूँ और हमारे पेन ड्राइव दिखाते हैं वहाँ पे आपको कैसे देखने को मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा सिस्टम ऑन हो चुका है, जैसा कि आपको आसानी से दिख रहा होगा। यहाँ पे मैंने सैनडिस्क की जो पेन ड्राइव है उस सिस्टम के अंदर लगा रखी है, वो यहाँ पे दिखा चुका है। तो सिंपली करना क्या होगा, सिंपली सैनडिस्क पे जाके यहाँ पे ओके, यहाँ पे एंटर प्रेस करना होगा। ठीक है, यहाँ पे थोड़ी कोई भी एनी की दबा सकते हो, क्योंकि विंडोज सेवन इंस्टॉल करते हैं तो प्रेस एनी की बोल सकता है, तो हो सकता है विंडोज के अंदर भी एनी की प्रेस करने के लिए बोल ले। तो सिंपली यहाँ से हमारे विंडोज है 11 का वो लोगो आ चुका है, तो इसको कोई भी दिक्कत नहीं है, क्योंकि नॉर्मली मैं ये सारा प्रोसेस थोड़ा फास्ट करने वाला हूँ जिससे वीडियो की लेंथ ज़्यादा लंबी ना हो। तो यहाँ पे बेसिकली है ये, इसको नॉर्मली ऑन होने देते हैं हम।
तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ी देर वेट करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या होगा, अपने जो कीबोर्ड है उसका लेआउट सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से आप यूनाइटेड स्टेट रख रख सकते हो, अगर आपको चेंज करना है तो वो चेंज करके नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। तो नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे हमारे कंट्री सेलेक्ट करने का जो ऑप्शन आएगा, जैसे कीबोर्ड लेआउट का, तो यहाँ पे अगर आपको ऑप्शन में इंग्लिश यहाँ पे इंडिया देखने को मिलता है तो यहाँ पे आपको इंडिया कर देना है, नहीं तो आप यूएसबी रह के नेक्स्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे हमें दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, भाई आपको विंडोज़ इंस्टॉल करनी है या कि इंस्टॉल विंडोज़ 11 करनी है या फिर रिपेयर माई PC करना है। तो यहाँ पे सिंपली हम विंडोज़ इंस्टॉल पे जाएंगे, इस पर एग्री पे क्लिक करेंगे और यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने यहाँ पे अब ये जो हमारी माइक्रोसॉफ्ट है उसका लाइसेंस होगा, उसको भी हमें एक्सेप्ट करना होगा, जो कि आप देख पा रहे होगे। हमें यहाँ के इस एक्सेप्ट करते हैं और एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सर्चिंग लेगा। यहाँ पे अपने डिवाइस है जो यहाँ पे सर्च करेगा, जितने भी डिवाइस हमारे सिस्टम में है यहाँ पे दिखा चुकी है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे हमारी डिवाइस आ चुकी है, जो कि हमारी जीरो जीरो जो डिस्क जीरो जीरो दिखा रहा है वो हमारी हार्ड डिस्क या एस एस डी है। और यहाँ पे डिस्क वन है जो हमारी है पेन ड्राइव, ठीक है। डिस्क वन में आप छेड़खानी कुछ करोगे तो वो आप नहीं कर सकते। सिंपली आपको डिस्क जीरो में जो पार्टीशन दिख रहे हैं उनको डिलीट करना होगा, ठीक है। यहाँ पे हम सारे पार्टीशन डिलीट करते हैं डिस्क जीरो के। और दोस्तों यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाना चाहूँ कि हम डिस्क वन के पार्टीशन डिलीट कर सकते हैं या नहीं, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो डिस्क वन के पार्टीशन आप डिलीट नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ के सिंपली आपको क्लिक करके यहाँ पे क्रिएट ए पार्टीशन पे क्लिक करना होगा। तो अप्लाई करने के बाद यहाँ पे आपके कुछ पार्टीशन क्रिएट होंगे, तो पार्टीशन क्रिएट हो जाएंगे ऑटोमेटिक कुछ देर वेट करने के बाद आपके। तो सिंपली यहाँ पे पार्टीशन क्रिएट हो चुके हैं। यहाँ पे जितने जीबी का पार्टीशन है उस पर क्लिक करके नेक्स्ट करना है आपको। और यहाँ पे आपको कुछ चेंजमेंट नहीं करना। यहाँ पे आप देख पा रहे हो रेडी टू इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है, तो सिंपली यहाँ पे इसको इंस्टॉल पे क्लिक करके यहाँ पे हमें इसको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो विंडोज़ 11 का जो LTSC version है वो इंस्टॉल होने वाला है। तो यहाँ पे थोड़ी देर वेट करने के बाद यहाँ पे हमारे सिस्टम के अंदर विंडोज़ इंस्टॉल होने का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे दो परसेंट कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे बहुत सारा टाइम समय लेने वाला है। तो आपको करना क्या होगा कि आपको थोड़ा वेट कर लेना है। तो हमें इस वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देंगे जिससे आपको आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी जो विंडोज़ है वो इंस्टॉलेशन हो चुका है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ड्राइवर वगैरह है वो इंस्टॉल हो रहे हैं, ये भी हमें इंस्टॉल होने देना है, ठीक है। यहाँ पे हमारा इंस्टॉलेशन बयालीस परसेंट हो चुका है, थोड़ा वेट करते हैं। और हमारा जो इस कंडीशन में हमारा सिस्टम है तीन चार बार रीस्टार्ट होगा, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। तो दोस्तों थोड़ी देर वेट करने के बाद हमारा सिस्टम है वापस से रीस्टार्ट हुआ है और यहाँ पे 94% होने के बाद ये हमारा सिस्टम यहाँ पे जस्ट ए मोमेंट लिख के आ चुका है। और थोड़ी देर में हमारा सिस्टम है वो ऑन हो जाएगा। यहाँ पे कंट्री वगैरह सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे विंडोज़ 11 का लोगो आ चुका है और यहाँ पे आपकी जो कंट्री है वो सेलेक्ट कर लेनी है। मैं यहाँ पे अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो आपको यहाँ पे इंडिया ढूंढ के यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपकी कंट्री है वो। तो यहाँ पे मैं इंडिया ढूंढता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं इंडिया पे सेलेक्ट करके यस कर दूंगा। और उसके बाद हमें इसकी कीबोर्ड लेआउट वापस से सेलेक्ट करना होगा, वो कर दूंगा मैं इंग्लिश इंडिया, यहाँ पे यस करेंगे। और यहाँ पे इसको स्किप कर देना है। अगर आप कोई और कीबोर्ड लेआउट जोड़ना चाहते हो तो यहाँ पे जोड़ सकते हो, वरना यहाँ से स्किप कर दे। तो यहाँ पे नेटवर्क कनेक्टिंग का ऑप्शन आएगा, तो मैं उम्मीद करूँगा आप इसको I don't have internet के साथ आगे बढ़े, क्योंकि इसमें माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट है वो लॉगिन मांगने लगेगा। यहाँ पे आपको कर देना होगा, आपका नाम एंटर कर देना है, जो भी आप इसमें नाम देना चाहिए, जैसे आपका डिवाइस ऑन हो वहाँ पे आपका नाम शो करे, ठीक है। मैं यहाँ पे मेरा नाम दे दिया, यहाँ पे नेक्स्ट कर दूंगा। और यहाँ पे अगर आप पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो पासवर्ड लगा सकते हैं, वरना यहाँ से खाली नेक्स्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इसके सभी जो ये है, इनको टिक रहने देना है और यहाँ से इसको एक्सेप्ट कर लेना है और थोड़ा वेट करना है। वेट करना है जब तक हमारा सिस्टम है वो ऑन होता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, तो इसको ऑन होने देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ऑलमोस्ट थिंक लिख के आने के बाद हमारा सिस्टम है वो ऑन हो चुका है। यहाँ पे विंडोज़ 11 के सारे लोगो हमारे यहाँ आ चुके हैं, लेकिन ये लाइट वर्जन है, इस वजह से इसमें बहुत ही कम हमको सॉफ्टवेयर देखने को मिलेगी आपके। तो यहाँ पे आपको सिंपली जो सॉफ्टवेयर आपको चाहिए सिंपली आपको यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पे मैं एक बार देखता हूँ कि और कुछ देखने को नहीं मिलता। सेटिंग में जाके अगर हम इसको देखना चाहें तो यहाँ पे सेटिंग में भी हमें कुछ ज़्यादा कुछ चेंजमेंट देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको लेटेस्ट अपडेट भी देखने को मिलेगा। अगर आप अपडेट करना चाहो तो नेट कनेक्ट करके कर सकते हो। और यहाँ पे इसके आइकन लगाने की हम कोशिश करें तो देखते हैं यहाँ पे थीम में जाएंगे। थीम पे जाने के बाद थोड़ा स्क्रोल अप करके यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद डेस्कटॉप आइकन के आइकन भी हम यहाँ से सेट कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हो सारे आइकन आ चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे विंडोज़ 11 lite आपके सिस्टम में भी इंस्टॉल हो गई है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर हमारी इस वीडियो पर अगर आप नए हैं तो। ठीक है, मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।